इस शरीर यात्रा में आप किसी के बेटे, किसी की पत्नी, किसी के पिता, किसी का कुछ कुछ है ही है। अभी संबंधों का जिनके साथ हमने सुख पाया, जिनके साथ हमने दुख पाया, उसका प्रभाव इतना गहरा हमारी ज़िंदगी पे है कि मैं अपने आप में अकेले में कोई चीज़ हूँ, ऐसा मैं सोच ही नहीं पा रहा हूँ। जैसे अभी यहाँ आने के पहले मैं एक शिविर में था, छोटे बच्चे थे, तो मैं उनसे बात कर रहा था कि देखो हार्ट कहाँ पे है, यहाँ पे है, किडनी कहाँ पे है, यहाँ पे है। यदि हार्ट में कोई प्रॉब्लम होगा तो डॉक्टर क्या करता है, जिसको हार्ट का स्पेशलिस्ट है वो यहाँ से खोल लेता है और जो भी उसमें कमी है, जैसे कार का बोनट खोला और उसमें से जो कमी है ठीक कर दिया, बोनट बंद कर दिया। तो ऐसे ही वो भी बोनट खोल देता है और जो कमी है उसको ठीक कर देता है, बंद कर देता है। तो उसको पता है दिल यहाँ पे है, उसको पता है किडनी यहाँ पे है, उसको पता है लीवर यहाँ पे है। मन कहाँ पे है, मन कहाँ पे है? मेरा मन ठीक नहीं है, मेरे को बोर लग रहा है, जिंदगी बेकार लग रही है। तो ये मन होता कहाँ पे है? जब इसका यही पता नहीं कि ये होता कहाँ पे है तो इसको हैंडल कैसे करूं? और मेरा मन क्यों खराब है, मेरा हार्ट क्यों खराब है? क्योंकि उसमें ब्लॉकेज हो गया है। ब्लॉकेज क्यों हो गया है? क्योंकि उसमें कोई टेंडेंसी है जो हो सकता है जेनेटिक्स हो, जो हो सकता है जहरीली सब्जियां खाने की वजह से हो, कोई और कारण से हो। तो कुल मिला के अभी प्रॉब्लम मेरे अंदर है। मेरा किडनी खराब है, अब मेरा मन खराब है। मेरा मन क्यों खराब है? है? हाँ, तो मेरा मन सास की वजह से खराब है। किडनी क्यों खराब है? किडनी में प्रॉब्लम है। मन क्यों खराब है? सास में प्रॉब्लम है। अब ये और कॉम्प्लिकेटेड हो गया। कम से कम दिल खराब था तो दिल के साथ कुछ कर सकते थे, एक ही प्रॉब्लम है। अब मन खराब है तो इसको कुछ नहीं करना है, सास को ऑपरेट करना है। अब सास कहती है प्रॉब्लम मेरी नहीं है, ये इसकी है। तो अब ये प्रॉब्लम ना तो मन का पता है कि ये है कहां, और यदि इसमें प्रॉब्लम है तो किसी दूसरे के कारण है, मेरे मैनेजिंग डायरेक्टर के कारण है, मेरी वाइफ के कारण है, मेरे बच्चे के कारण है। अब किसको ठीक करें? तो ऐसी हमारी कहानी है। तो जब तक ये पता ना चले कि ये मन नाम की चीज है कहाँ, तो इसको हैंडल भी कैसे किया जाए।